नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pkeducationcore पर। और आज हम एक करंट के टॉपिक को डिस्कस करेंगे। उससे जुड़ी हुई एक समिति है जिसे हम वर्मा समिति के नाम से जानते हैं और Haidrabad rape case से किस तरीके से जुड़ी हुई है ये भी आज जानेंगे। तो हाल ही में Haidrabad rape case ने पूरे देश को एक बार फिर गुस्से से भर दिया और निर्भया मामले के बाद सरकार द्वारा महिला सुरक्षा के दावों पर भी एक प्रश्न चिन्ह लगा दिया। आज हम महिला सुरक्षा और महिलाओं पर हो रहे यौन अत्याचारों को रोकने के लिए बनी वर्मा समिति के बारे में जानेंगे। वर्मा समिति एक तीन सदस्यीय समिति थी जिसका गठन 23 दिसंबर 2012 को किया गया था, जिसकी अध्यक्षता न्यायमूर्ति जे एस वर्मा कर रहे थे, जो उच्चतम न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश थे। इस कमेटी में अन्य दो सदस्य थे जिनका नाम था लीला सेठ। लीला सेठ पूर्व उच्च न्यायालय के न्यायाधीश तथा दूसरे जो गोपाल सुब्रमण्यम थे वह पूर्व महान्यायाभिकर्ता, जिसे फॉर्मर सॉलिसिटर जनरल के जनरल भी कहते हैं। तो ये तीन लोग इस कमेटी में शामिल थे। इसका गठन महिलाओं के प्रति हो रहे यौन अपराधों के लिए आपराधिक कानूनों में बदलाव का सुझाव एवं इससे अपराधियों को शीघ्र सजा दिलाने के प्रावधानों का सुझाव देने के लिए इसका गठन किया गया था। कमेटी के द्वारा जो अपनी रिपोर्ट सौंपी गई थी वह रिपोर्ट सौंपी गई थी 23 जनवरी 2013 को। इस समिति ने रेप, यौन उत्पीड़न, मानव तस्करी, बच्चों के प्रति हो रहे यौन अपराध, पीड़ितों के चिकित्सीय परीक्षण आदि के संबंध में सुझाव प्रस्तुत किए हैं। इस समिति ने सुझाव दिया यौन अपराध को आईपीसी भारतीय दंड संहिता 1860 के अंदर ही रखा जाना चाहिए तथा रेप या ऑन यौन उत्पीड़न न केवल उत्तेजनावश किया गया अपराध है बल्कि पुरुषों की अपनी शक्तियों का गलत उपयोग है तथा रेप को अलग से अपराध की श्रेणी में ही रहना चाहिए। यह सिर्फ बलपूर्वक शारीरिक संबंध तक सीमित ना करके किसी भी प्रकार के असहमति पूर्ण यौन संबंध या non consensual penetration of sexual nature को भी रेप में ही शामिल किया जाना चाहिए। आईपीसी शादी तथा शादी के बाहर के रेप में अंतर की बात करता है। यह बात करता है कि शादी में पति पत्नी के मध्य किए जाने वाले सेक्सुअल नेचर को अपराध से बाहर रखता है, जबकि इस समिति ने बिना अनुमति के हर प्रकार के सेक्सुअल इंटरकोर्स को पूर्णतः वर्जित का सुझाव दिया था। इस समिति द्वारा यौन अपराधों को भी परिभाषित किया गया है, जिसमें कहा गया है कि किसी प्रकार का बल प्रयोग या कोई आपराधिक गतिविधि द्वारा महिला की शीलता को भंग किया जाता है तो वह भी यौन हमला माना गया है।
जो आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन के तहत एक दंडनीय अपराध है। इसकी सज़ा मात्र दो साल है और अपराध यानी सेक्सुअल पेनिट्रेशन यौन प्रवेश साबित न किया जा सके तो यह सभी तरह के अपराधों को इसी धारा के अंतर्गत रख दिया जाता है। इस समिति ने सुझाव दिया कि सभी प्रकार के कार्य, वह चाहे पेनिट्रेशन या नॉन पेनिट्रेटिव, असहमतिपूर्ण होने के साथ किया गया सभी प्रकार के कार्य जैसे गलत तरीके से छूना या महिला के सम्मान या शीलता को भंग करना आदि एक प्रकार का यौन हमला माना जाए तथा जिसकी न्यूनतम सजा पाँच वर्ष कारावास या जुर्माना दोनों हो सकते हैं। और अपराध बलपूर्वक किया जाए तो सजा कम से कम तीन से सात साल हो। इस समिति ने यह सुझाव भी दिया कि यदि गलत शब्दों द्वारा, इशारों द्वारा या अन्य प्रकार का भय उत्पन्न करके महिला की शीलता या उसकी गरिमा को हानि पहुंचाने की बात की जाती है तो यह भी एक दंडनीय अपराध माना जाएगा और इसकी सज़ा न्यूनतम एक वर्ष हो। इसके अलावा कार्यस्थल पर भी महिलाओं का संरक्षण एवं एसिड हमलों को भी दंडनीय अपराध बनाया जाए तथा कठोर प्रावधानों का भी सुझाव दिया। अब हम इसमें जानेंगे कि इस कमेटी ने कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुझाव भी दिए थे। इस कमेटी ने कहा कि एक रेप क्राइसिस सेल का गठन किया जाए तथा जैसे ही कोई रेप एफआईआर दर्ज हो तुरंत इस सेल को सूचित किया जाए। सभी पुलिस स्टेशनों पर प्रवेश द्वार पर सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएं और साथ ही पूछताछ कक्ष में भी सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएं। ऑनलाइन एफआईआर दर्ज करने की भी व्यवस्था की जाए। पुलिस को बिना अपने कार्यक्षेत्र की परवाह किए हुए पीड़िता की मदद के लिए तैयार रहना चाहिए। उसकी का मतलब है पीड़िता की मदद के लिए तैयार रहना चाहिए। यदि कोई आम व्यक्ति पीड़िता की मदद करता है तो उसको विधिक कार्यवाहियों से दूर रखा जाए। और बताया कि पुलिस कर्मचारियों की संख्या में वृद्धि की जाए तथा अंधेरे वाले स्थानों पर उचित रोशनी की व्यवस्था की जाए और जो वॉलेंटियर्स हों, जो महिलाओं की सुरक्षाओं के लिए तैयार किए जा रहे हैं, उनको उचित प्रशिक्षण भी दिया जाए। तो ये था आज का वीडियो जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया और आपको बताया इसमें कि वर्मा कमेटी में किस किस तरीके के प्रावधानों का सुझाव दिया गया है। तो अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे Like Share करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे चैनल के हर अपडेट से जुड़े रहें। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी।